आज होगा food nutrition and hygiene का महासंग्राम, यानी आहार पोषण एवं स्वच्छता। जिन भी छात्रों की कल परीक्षा देनी है, परसों देनी है food nutrition and hygiene की, ठीक है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये एक अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसकी परीक्षा बीए, बीएससी, बीकॉम के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों को देनी ही देनी पड़ेगी, नहीं तो वो फेल माने जाएंगे। और जितने भी क्वेश्चन आते हैं food nutrition and hygiene के, लगभग यूनिवर्सिटियों में प्रश्न बहुविकल्पीय यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, टिक करने वाला होता है, ओएमआर सीट पे परीक्षा होने वाली है। तो आज की इस वीडियो हम आप लोगों को करीब करीब हजार क्वेश्चन बताने वाले हैं food nutrition and hygiene के, हजार क्वेश्चन और साथ साथ में उसका आंसर भी। इसलिए ये वीडियो आप लोग जरा सा भी मिस मत करिएगा और ज़रूर वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो को देखने के बाद शायद कोई अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और लगभग जो क्वेश्चन आने वाले हैं आपकी परीक्षा में इसी वीडियो से आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, आप ध्यान से वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। जैसा कि आप सभी बहुत सारे कमेंट भी कर रहे थे कि सर food nutrition की पूरी की पूरी, ए, महासंग्राम वीडियो लाइए, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के हिसाब से हम हर सब्जेक्ट का महासंग्राम लाते हैं तो इसका भी लाते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, प्रूफ के तौर पे आपने देख ही लिया है। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है वो है हमारे शरीर को पोषित करता है, कौन पोषित करता है ये आपको बताना है। तो हमारे शरीर को जो पोषित करता है, इनमें से आपको चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आ नंबर, भोजन। भोजन हमारे शरीर को पूरी तरह पोषित करता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठीक है, अपोषण की कितनी स्थितियां होती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, अपोषण की दो स्थितियां होती हैं, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पचास रासायनिक पदार्थ शरीर की आवश्यकताओं के दृष्टि, ठीक है, फिर से सुनिए क्वेश्चन कि पचास रासायनिक पदार्थ शरीर की आवश्यकताओं के दृष्टिकोण से कितने समूहों में बांट दिए गए हैं। ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जिसमें से राइट आंसर आ हो जाएगा, नौ समूहों में बांट दिए गए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव जीवन की प्राथमिक आवश्यकता, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा के लिए, याद रखिएगा। जो प्राथमिक आवश्यकता है इन ऑप्शनों में से वो है भोजन, ठीक है। जबकि अगर देखा जाए तो उपयुक्त में से सभी भी हो सकता है, लेकिन जो प्राथमिक आवश्यकता की बात हो रही है तो भोजन है, ठीक है। उसके बाद धूप, नगर, यानी कि बिना धूप आप लोगों के मालूम है कि धूप में रहने से आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलती है, मतलब कि आपके बॉडी के लिए, ठीक है। और साथ साथ में नगर, यानी कि जहाँ पर आप जिस भी गांव, नगर, शहर में रहते हो वो भी ज़रूरी है, लेकिन इनमें से देखा जाए तो भोजन प्रथम स्थान पे आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सा पदार्थ है जो मनो, ठीक है, वह कौन सा पदार्थ है जो मानव शरीर का पोषण करता है? तो इसमें से आपको ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से राइट आंसर जल हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा के लिए, याद करिएगा, ठीक है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, लेकिन आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा कौन से क्वेश्चन आने के चांस है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। क्योंकि करीब करीब 800 से 1000 क्वेश्चन है, तो आपकी परीक्षा में सारे क्वेश्चन तो आ नहीं जाएंगे। कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो हम आपको बता रहे हैं, तो ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा, जरा सा भी स्किप करेंगे तो आप खुद जिम्मेदार होंगे, ठीक है। मैं आपको इतना बोलता हूँ, अगर आप लोग 100 में 100, 100 नंबर का पेपर होता, 100 में 100 तो नहीं ला पाएंगे, लेकिन ये ज़रूर हम आपको कह देंगे कि आप लोग साठ से 70 नंबर तो ज़रूर ले पाएंगे अगर ये वीडियो ध्यान से आप पूरा देखेंगे तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आप लोगों को दिखेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का कि पोषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं? चार होती हैं, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आ, अगला क्वेश्चन आप सब लोगों के समस्त है कि जल पोषण, सॉरी, जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो ऐसी स्थिति कहलाती है, क्या कहलाती है? वो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से जो राइट है वो आपको बताना, सुपोषण। इसी तरह आपकी परीक्षा में भी क्वेश्चन पेपर मिलेगा, इसी तरह क्वेश्चन रहेंगे, उसमें जो राइट आंसर रहेगा उसको एक ओ एम आर शीट मिलेगी आप लोगों को, मतलब कि एक ए फोर साइज की पेपर मिलेगा, उस पर आप लोगों को जो क्वेश्चन राइट रहेगा उस पर दिया रहेगा आ बा सा, उस पर ही गोला बनाना होगा, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे। फिलहाल जब आप पेपर देने जाएंगे तो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कैसे क्या करना है, ठीक है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बहुत सारे छात्र सोच रहे होंगे कि ये सर पीडीएफ दे देते तो बहुत ही बेटर हो जाता, तो ये पीडीएफ हम आपको देंगे, लेकिन उसकी कुछ शर्तें होंगी, कुछ नियम कानून होंगे। और पीडीएफ लेने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि परीक्षा में कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आने के चांस है, क्योंकि प्रश्न तो बहुत सारे हैं, तो आपकी परीक्षा में कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आने के चांस है वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो ये जरूर ध्यान से आप लोग वीडियो देखिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से अपर्याप्त पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं? अपर्याप्त पोषण की बात हो रही है तो अपर्याप्त पोषण की जो स्थितियां होती हैं वो दो होती हैं, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आ नंबर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुसार गुण एवं मात्रा में अपूर्ण हो, हो ठीक है, अपूर्ण होते हैं तो वह स्थिति क्या कहलाती है? तो उस स्थिति को कुपोषण कहेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन के शारीरिक कार्यों को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो भोजन के जो शारीरिक कार्य हैं उनको जो डिवाइड किया गया है, डिवाइड इनटू थ्री, ठीक है, पार्ट, याद रखेंगे, सा नंबर राइट आंसर हो जाएगा थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मरासमस रोग क्या होता है, या फिर मरासमस रोग इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऐसा प्रश्न हो सकता है। तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं वसा की कमी से, प्रोटीन की अधिकता से या फिर प्रोटीन की कमी से। तो राइट आंसर इसमें हो जाएगा बा नंबर, प्रोटीन की कमी से, ठीक है, परासमस रोग होता है, याद रखेंगे प्रोटीन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझते है कि ध्यान से सुनिएगा कि त्वचा त्वचा झुर्रियाँ युक्त एवं उसका रंग पीला होना लक्षण प्रदर्शित करता है। किसका लक्षण प्रदर्शित करता है? इसमें से जो आपको बताना राइट आंसर वो कुपोषण हो जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पोषक तत्व की कमी से सर्वाधिक रूप में पाई जाने वाली बीमारी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद करिएगा, बहुत ही ज़्यादा चांस है इस क्वेश्चन के आने के आपकी परीक्षा में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण, याद रखिएगा ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर में ए, कार्य पर भोजन का अध्ययन किसके रूप में परिभाषित है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर पोषण हो जाएगा। शरीर में कार्य पर भोजन का अध्ययन पोषण के रूप में परिभाषित है। किसके रूप में? पोषण के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ऐसा आहार जिसमें भोजन के सभी आवश्यक घटक सही अनुपात में शामिल होते हैं उसे कहा जाता है। तो आपको बताना है कि इसे क्या कहा जाता है। तो उसे कहा जाता है संतुलित आहार। मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का है क्वेश्चन, याद रखेंगे परीक्षा में आने के ज़्यादा चांस है। अगला क्वेश्चन है कि कुपोषण तथा, और बीच में आपको रिक्त स्थान भरना है कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा कुपोषण तथा चिंता में गहरा संबंध है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होगा वो यहाँ पर फिल किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का है आपकी परीक्षा के लिए, और जनरली भी आपको जानना भी चाहिए कि नींबू में कौन सा विटामिन पाया जाता है, ठीक है। तो नींबू में विटामिन सी पाया जाता है, याद रखेंगे नींबू में विटामिन सी पाया जाता है, राइट आंसर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुखार में व्यक्ति को दिया जाता है, तो इसमें आपको ऑप्शन दिए गए, इनमें से क्या दिया जाता है, कैलोरी युक्त भोजन या फिर वसा युक्त या फिर गरिष्ठ भोजन या अधिक तेल घी युक्त भोजन। तो आपको इनमें से राइट आंसर बताना है। इसमें बताना है कि राइट आंसर जो हो जाएगा कैलोरी युक्त भोजन देना चाहिए जब व्यक्ति को बुखार की समस्या है या फिर बुखार हो जाता है, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इसका आंसर जान दीजिए, कुपोषण के लिए इनमें से क्या उत्तरदायी है, उपयुक्त में से सभी मिलावट निर्धनता, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोगी को अधिकतर किस प्रकार का आहार दिया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आ, जो रोगी होता है, जो पेशेंट होता है, उसको हमेशा जो भोजन दिया जाता है वो शक्ति एवं क्षमता युक्त दिया जाता है, यानी कि उसमें जो स्ट्रॉन्ग जो प्रोटीन हो, स्ट्रॉन्ग उसमें ठीक है, आ, उसमें वसा हो और इसमें स्ट्रॉन्ग जो है वो कार्बोज संतुलित आहार हो, ठीक है, इस प्रकार का उनको भोजन देना चाहिए जिसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब कि स्ट्रोंग तथ्य, तत्व पाए जाते हों, ठीक है, स्ट्रोंग तत्व पाए जाते होते होते हैं, उनको दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखेंगे। तो संतुलित मतलब शरीर को स्वस्थ रखने के लिए संतुलित आहार का लेना या फिर संतुलित आहार बहुत ही आवश्यक होता है इन ऑप्शनों में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक श्रम करने वाले एक व्यक्ति को कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे। शारीरिक श्रम करने वाले यानी कि जो आ, मतलब कि मजदूरी करते हैं, जो लोग किसानी कृषि करते हैं, उनको कितने कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है? इन ऑप्शनों में से जो आपको बताना है वो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, 3600 कैलोरी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस आहार को संपूर्ण कह सकते हैं? दूध को। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संतुलित आहार वह है, तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा व अनुपात में हो, उसे ही हम संतुलित आहार कहेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे इसका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोषक तत्वों को मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया गया है? ठीक है, तो छह में विभाजित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं कहेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि वह कौन सा पदार्थ है जो मानव शरीर का पोषण करता है? भोजन। ठीक है, पोषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं, इंपॉर्टेंट ये भी है, चार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब पोषण शरीर की आवश्यकताओं के अनुकूल होता है तो ऐसी स्थिति क्या कहलाती है? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, अगला भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ट्रेट में कितनी कैलोरी ऊर्जा पाई जाती है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। आ नंबर राइट आंसर हो जाएगा 4.1। ठीक है, याद रखेंगे आ नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि कुपोषण के कारण होने वाला रोग, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखेंगे। ठीक है, क्वाशियोरकर व मर सैमस रोग हो जाता है, ठीक है, कुपोषण के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुष की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की मात्रा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे। तो पुरुष की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की जो मात्रा होनी चाहिए वो अधिक होनी चाहिए, मतलब कि ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से पौष्टिक तत्व कौन सा है? तो आपको राइट आंसर यहाँ पर दिया गया, उपयुक्त में से सभी प्रोटीन, विटामिन, खनिज, कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं सारे पौष्टिक तत्व हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा, या फिर इनमें से सभी हो सकता आ जाए तो इनमें से सभी पे आप क्लिक कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। नेक्स्ट है कि निम्न में से अपर्याप्त पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला इंपॉर्टेंट नहीं है, अगला हम बता रहे हैं जो इंपॉर्टेंट वो है छत्तीस नंबर। ठीक है, छत्तीस नंबर है कि अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए आवश्यक है, तो वो है मेन जो इसमें प्रायोरिटी दी गई वो संतुलित आहार है। संतुलित आहार में सब चीज़ें आ जाएंगी। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जानना आपको जरूरी है कि एक किशोर लड़के को कितने किलो कैलोरी लेनी चाहिए। एक किशोर लड़के की बात हो रही है तो उसको 2450 ठीक है, किलो कैलोरी लेनी चाहिए, ठीक है, किलो कैलोरी जो कैलोरी होती है, ठीक है, उसे लेनी चाहिए, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उचित मात्रा एवं अनुपात में भोजन ग्रहण करन-, करना कहलाता है। मतलब कि अगर आप एक उचित मात्रा में या फिर उचित अनुपात में भोजन ग्रहण करेंगे तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे उत्तम पोषण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दालों में सबसे अधिक क्या मिलता है या फिर सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है। ऑप्शन दिए गए हैं प्रोटीन। कल मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें ये क्वेश्चन मिस हो गया था, थोड़ा जल्दी जल्दी मैंने दूसरा इसमें ऑप्शन बता दिया गया था, उसके लिए आप लोगों से स-, माफ़ी चाहेंगे, लेकिन फिलहाल जल्दी में हो गया। आप लोग अच्छे हैं और समझदार हैं। काफ़ी छात्रों ने कमेंट किया कि सर ये नहीं ये होगा, तो हमने कहा हाँ आप सही कह रहे हैं, लेकिन वो जल्दी में निकल गया था मुझसे। तो दालों में सबसे अधिक जो पाई जाती है वो प्रोटीन पाई जाती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोगी को स्वास्थ्य, ठीक है, स्वास्थ्य लाभ के लिए आहार दिया जाता है। ये इतना इंपॉर्टेंट है, इसे इग्नोर कर दीजिए। हम नेक्स्ट पे आते हैं जो इंपॉर्टेंट है। ये आप लोगों के समझ आ गया क्वेश्चन 43 नंबर के शरीर के नियामक पदार्थ कौन से हैं, ठीक है, जल, याद रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है। और आ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि 45 नंबर की संतुलित आहार में उपयुक्त मात्रा में होते हैं, क्या होते हैं, आ, क्या प्रोटीन भी होते हैं, विटामिन भी होती है, खनिज लवण भी होती है, कार्बो तथा वसा भी होता है, इसलिए राइट आंसर वसा यहाँ पर उपयुक्त में से सभी, उपर्युक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझते हैं कि इंपॉर्टेंट कि विटामिन डी किसमें पाया जाता है, याद रखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सूरज की पहली किरणों में विटामिन डी पाया जाता है, याद रखेंगे टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृद्धि, ऊर्जा मरम्मत और रख रखाव के लिए शरीर द्वारा आवश्यक पदार्थ को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, वो कहा जाता है पोषक तत्व कहा जाता है, याद रखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला मतलब प्रश्न है कि आपके आहार का लगभग आधा हिस्सा होना चाहिए, किसका होना चाहिए, मतलब आप भोजन करते हैं तो उसमें सबसे अधिक यानी कि आधा हिस्सा किस चीज़ का होना, अनाज और सब्जियों का होना चाहिए, ना ही कि आप लोग अनाज सब्जियां खा ले, ना ही कि फल और दूध खा ले, ना कि वसा शर्करा खा ले, ना दूध ही पनीर खा ले, आधा ही आपकी अनाज और सब्जी होनी चाहिए और बाकी आप लोग उसमें दूध है, दही है, पनीर है, एनीथिंग, फल फ्रूट जो भी आप लोग समझें वो ले सकते हैं, लेकिन आधा हिस्सा आपका वो अनाज और सब्जियां होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जिस आहार में व्यक्ति के शरीर की दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता होती है उसे क्या कहा जाता है, उसे याद रखेंगे तरल आहार कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन आ, का एक महत्वपूर्ण कार्य भी है, वो आपको बताना है, इसमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो भोजन का एक महत्वपूर्ण कार्य जो है वो शरीर के तापमान को नियंत्रित करना या फिर नियंत्रित रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। और आ जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के समझता है कि निम्न में से किसका संतुलित आहार पर प्रभाव पड़ता है? लिंग पे भी पड़ता है, आयु पर भी पड़ता है और शारीरिक, ठीक है, परिश्रम पर भी पड़ता है, इसलिए राइट आंसर ये सभी हो जाएगा, याद रखेंगे, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझते हैं कि संतुलित आहार ना लेने से या फिर ना, ना लेने पर व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसको कमजोरी भी आ जाती है, घट यानी कि उसका वजन भी घट जाता है, सारी समस्याएं हैं, तो इसलिए इसलिए इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है। और अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बताएंगे और बाकी इग्नोर करेंगे क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे हैं, वीडियो लंबी ज़्यादा होगी, इसलिए हम नहीं चाहते कि आपका टाइम वेस्ट हो। अगला क्वेश्चन है कि स्तनपान के दौरान माँ के शरीर में कितने लीटर दूध का उत्पादन होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से दो लीटर की जो मात्रा है, ठीक है, ये उत्पादन होता है, दूध का उत्पादन एक से दो लीटर, ठीक है, स्तनपान के दौरान, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए संतुलित आहार क्या है? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसे इग्नोर कर दीजिएगा, हम मोस्ट इंपॉर्टेंट पे आएंगे। यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा पोषण, ये भी नहीं इंपॉर्टेंट है। चौंसठ नंबर ध्यान देंगे, चौंसठ नंबर पे आ गए हम कि पोषण एवं आहार विज्ञान का क्या उद्देश्य, मतलब कि पोषण एवं आहार जो होता है इसमें विज्ञान का क्या उद्देश्य है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर है कि स्वास्थ्य तथा कार्य कुशलता प्रदान करना, ठीक है, स्वास्थ्य तथा कार्य कुशलता प्रदान करना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट की ओर हम बढ़ेंगे, ना कि हम नॉर्मल क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे कि वीडियो लंबी ना हो, इसलिए हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे। सत्तर नंबर के शरीर के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की संख्या छः है, याद रखेंगे छः, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये भी है कि शरीर का सुसंगठित व सुविकसित होना किसकी पहचान है, ठीक है। तो आपको बताना सुपोषण या अच्छे पोषण की पहचान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट कि निम्नलिखित में से पौष्टिक तत्व कौन कौन से, ठीक है, पौष्टिक, पौष्टिक तो इनमें से सभी हैं, कार्बोहाइड्रेट भी है, खनिज लवण भी, प्रोटीन भी, इसलिए सारे हो जाएंगे, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो कि इंपॉर्टेंट दिखेगा, उसकी ओर हम आपको बताएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया आप लोगों के समझ, ध्यान से सुनिएगा कि परिवार के भोजन का स्तर निर्भर करता है, किस पे निर्भर करता है? भोजन के लिए पर्याप्त धन पर, गृहिणी को पाक कला के पूर्ण ज्ञान पर, गृहिणी को भोज्य पदार्थ एवं पोषण संबंधी जानकारी पर, इन सभी पर पड़ता है, निर्भर करता है, इसलिए राइट आंसर उपर्युक्त में से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि रात्रि के भोजन में लेना चाहिए, रात्रि के भोजन में, रात्रि के भोजन में लेना चाहिए, वो आपको क्या लेना, चाय लेनी चाहिए, समोसा लेना चाहिए, पापड़ लेना चाहिए, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा जो आपको रात्रि का भोजन होता है ना तो उसमें समोसा खाना चाहिए, ना तो चाय, ना तो पापड़, उसमें कुछ भी नहीं खाना चाहिए, उसमें अनाज खाना चाहिए, यानी कि अनाज और सब्जियां, यानी कि आप दाल चावल रोटी सब्जी और भी जो आप लोग फ्रूट खाना चाहें, खाने खाने के बाद आप लोग ले सकते हैं वो चीज़, ठीक है, फ्रूट व्रूट। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहार आयोजन को प्रभावित करने वाले यानी इम्पैक्ट डालने वाले कारक या फिर कौन से प्रमुख तत्व हैं, ये आपको बताना है। तो आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला जो प्रमुख तत्व है आयु, ठीक है, यानी कि उम्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है, अध्ययन, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और नेक्स्ट नहीं इतना इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम नेक्स्ट आ जाएंगे जो हमको मोस्ट इंपॉर्टेंट लगेगा, जो परीक्षा में आ चुकी है, जो कि आपकी परीक्षा में आने के चांस है, उनका हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट आ जाएगा 97 नंबर क्वेश्चन, याद रखिएगा 97 कि प्रथम आहार समूह में शामिल है, क्या शामिल है प्रथम आहार समूह में? पुदीना, मटर, हरा धनिया, ठीक है, ना कि ये, ये इग्नोर कर दीजिएगा, मतलब अगर ये ऑप्शन आपको दिखेंगे तो इनको इग्नोर करिएगा, याद रखिएगा पुदीना, मटर, हरा हरा या फिर हरी धनिया प्रथम आहार समूह में शामिल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन के कार्यों का वर्गीकरण, ये भी इतना इंपॉर्टेंट है, इसे भी इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। आ जाएंगे हम हंड्रेड नंबर क्वेश्चन की ओर, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लिखा है कि आहार का ऊर्जादायक तत्व क्या है, तो कार्बोहाइड्रेट भी है, वसा भी है, प्रोटीन भी, इसलिए राइट आंसर ये सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये इतना इंपॉर्टेंट है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे हम 102 नंबर पे, ठीक है, कि परिवार के सभी सदस्यों को उचित पोषण मिले इसके लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? आहार नियोजन बहुत ही ज़रूरी है, जिससे सभी सदस्यों को उचित पोषण मिल सके, ये ज़रूरी है, ना कि शुद्ध भोजन भोजन ना कि पाक कला एवं ज्ञान, ना कि आकर्षक ढंग। मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो होता है वो होता है आहार नियोजन, इसलिए राइट आंसर आ हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आप पढ़िए, प्रश्न लिखा है कि पाक कला का ज्ञान, पोषण विज्ञान तथा ज्ञान तथा कला का ज्ञान किसको होना चाहिए इन ऑप्शनों में से। हालांकि पुरुषों को भी होना चाहिए, गृहिणी यानी कि महिलाओं को भी होनी चाहिए, सभी को होनी चाहिए, लेकिन इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा गृहिणी को होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की आहार नियोजन, ये भी इग्नोर करिए। और अगला आप आ जाइए वन जीरो सिक्स पे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि भोजन योजना फायदेमंद है क्योंकि यह परिवार के बजट में मदद कर सकता है, यह परिवार के निर्धारण में मदद कर सकता है, यह परिवार को यह बता सकता है कि ये किस तरह के पोषण का उपभोग कर रहे हैं। तो इसमें से राइट आंसर दा हो जाएगी, ये सभी हो जाएंगे, ठीक है, इसलिए राइट आंसर ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से मेनू नियोजन का एक महत्वपूर्ण कारक, इग्नोर करिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। हाँ, ये आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट पे, ठीक है। दूध से बने पदार्थ कौन कौन से हैं? खोया है और आपके पनीर है, दही, तो ये सभी दूध से ही बनते हैं, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय समूह में पदार्थ आते हैं, यानी कि द्वितीय जो प्रथम अभी मैंने आपको ऊपर बताया था, ठीक, कौन कौन से आते हैं। अब यहाँ पर द्वितीय समूह की बात हो रही है, तो द्वितीय समूह में जो आते हैं वो आते हैं मांस और मछली आती हैं, इसलिए राइट आंसर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि षष्ठ समूह में पदार्थ आते हैं, रोटी आती है, आटा, ब्रेड, याद रखेंगे षष्ठ समूह में।
षष्ठ समूह में रोटी, आटा, ब्रेड आते हैं, याद रखेंगे। द्वितीय समूह में मांस मछली और फर्स्ट समूह में मैंने ऊपर आपको बताया है, ठीक है, और षष्ठ समूह में आपके रोटी, आटा और ब्रेड आते हैं, इसलिए राइट आंसर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा, उपर्युक्त में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थ के समूह आते हैं, खाद्य पदार्थ के समूह आते हैं, सात समूह आते हैं, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, हमें सबसे शीघ्र ऊर्जा मिलती है कहाँ से मिलती है? ग्लूकोज से मिलती है। इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो ग्लूकोज से हो जाएगी। शीघ्र ऊर्जा जो है वो आपको ग्लूकोज से, जो ग्लूकोज लोग चढ़वाते नहीं है उनको वहाँ से अचानक से मतलब कि काफ़ी हेल्थ उनका डाउन रहता है तो वो चढ़ने के बाद काफ़ी उनको अच्छा फील होता है, ठीक है, इसलिए राइट आंसर ग्लूकोज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सब्जी भाजी किन भोज्य पदार्थों की श्रेणी में आते हैं? तो सब्जी भाजी जो आती है वो रक्षात्मक श्रेणी के श्रेणी में आते हैं, इसलिए राइट आंसर आ हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा आहार संपूर्ण है? तो इनमें राइट आंसर दूध हो जाएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन में ऊर्जा का साधन क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थों को कितने मूल खा, खाद्य समूह में बांटा गया? सात, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, इनमें से कौन सा शिशुओं के लिए मुख्य भोजन है? तो दूध मुख्य भोजन है या फिर मुख्य तत्व है शिशुओं के लिए, बच्चों के बच्चों के लिए, ठीक है, तो राइट आंसर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि दूध में लौह नमक की मात्रा क्या है? दूध में लौह नमक की मात्रा क्या है? वो है नगण्य, बी नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है कि पशु जगत के खाद्य पदार्थ क्या हैं? पशु जगत के खाद्य पदार्थ क्या हैं? मांस है, मछली है, अंडा है, ये सभी खाद्य पदार्थ हैं, ठीक है। इनमें से जो राइट आंसर होगा यही होगा, ठीक है। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये पदार्थ तीसरे समूह के अंतर्गत आते हैं, तो तीसरे समूह के अंतर्गत मांस मछली आते हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये पदार्थ पहले खाद्य समूह में आते थे, रोटी, गेहूं, आटा, ठीक है, मक्का, ये सभी पहले किसमें आते थे? खाद्य समूह में आते थे, ठीक है। वो कौन कौन से हैं? तो ये सभी हैं, ठीक है, और गेहूं, आटा, मक्का, ये सभी पहले जो है वो खाद्य समूह में आते थे, इसलिए राइट आंसर ये सभी हो जाएगा। शरीर की वृद्धि का विकास करने वाला पदार्थ कौन सा है? तो शरीर की वृद्धि का विकास करने वाला पदार्थ जो है प्रोटीन है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरली प्रश्न है। नेक्स्ट है कि ऊर्जा उत्पादक तत्व क्या है? तो ऊर्जा जो उत्पादक करता है, ठीक है, आपकी बॉडी में, वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ड्रेट और वसा, राइट आंसर बा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से अम्ल उत्पादकता पदार्थ कौन सा है? तो अम्ल अम्ल जो है उत्पादकता जो पदार्थ है वो अंडा है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से अरक्षात्मक आहार क्या है? ठीक है, शर्करा है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते हैं। हम अगले क्वेश्चन क्या आएंगे जो इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन ये है कि अनाजों में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो जो अनाज होते हैं, जो आप लोग रोटी चावल ये सब खाते हैं, ठीक है, और दाल, मतलब कि सारे मिक्स करके, हालांकि अगर स्पेशली बात की जाए तो स्पेशली में सबके अलग-अलग हैं, लेकिन अगर पूरा अनाज अनाजों की बात किया जाए तो सबसे ज़्यादा जो मात्रा में पाया जाता है वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ट्रेट, ट्रेट मतलब कि ये ड्रेट, ऐसे आप पढ़िएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, आप समझदार हैं, कभी-कभी प्राण जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो रॉन्ग हो जाता है, तो आप लोग अंडरस्टैंड हैं, आप लोग समझदार हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ग्राम वसा से प्राप्त होने वाली कैलोरी, कैलोरी, ठीक है, एक ग्राम वसा से वो है 9.1 कैलोरी, ठीक है, ये एक ग्राम वसा से प्राप्त होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरक्षात्मक तत्वों की प्राप्ति के साधन उपयुक्त में से सभी, प्रोटीन की प्राप्ति के साधन मटर, ठीक है, इनमें से ऑप्शनों में से, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आप लोगों की समझते हैं कि संतुलित आहार को प्रभावित करने वाला तत्व, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, अगले क्वेश्चन क्या हो जा, आ, जो अगला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम बताइए या फिर डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म बताइए, ऐसा प्रश्न हो सकता है। तो राइट आंसर याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का जो पूरा नाम है, ठीक है, वो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। अगर डब्ल्यू एच ओ के बारे में आपको नहीं जानकारी है तो आप डब्ल्यू एच ओ के बारे में एक बार गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, आपको पूरी जानकारी मिल जाएंगी, क्योंकि इसके बारे में शायद ही किसी छात्र को बताने की आवश्यकता होगी, सभी जानते हैं, कोविड के टाइम में <laughs> सबको इसके बारे में मालूम हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से संतुलित आहार के अवयव हैं, तो संतुलित आहार के अवयव सारे हैं, इसलिए राइट आंसर उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। अगला आ जाएगा क्वेश्चन, याद रखिएगा कि ऊर्जा देने वाला पोषक तत्व, ये सभी हैं, राइट आंसर इनमें से सभी, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट की ओर हम बढ़ते हैं। अब यहाँ पर काफ़ी वही रिपीटेड क्वेश्चन है लगभग लगभग, और हम मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी की ओर बढ़ते हैं, क्योंकि पहले मैंने इस वीडियो को मतलब कि पीडीएफ को पूरा मैंने एनालिसिस कर लिया है, उसके बाद हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी को और भी क्या कहा जाता है, तो विटामिन सी को आप एस्कॉर्बिक अम्ल भी कह सकते हैं, फिर कहा जाता है। आंवला अच्छा स्रोत है किसका, जो आंवला है वो विटामिन सी का अच्छा स्रोत है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। निम्नलिखित में से ए, कौन सा एक स्थूल पोषक तत्व तो नहीं है, वो विटामिन है, ठीक है, याद रखेंगे विटामिन, बहुत विटामिन कभी कभी से विटामिन निकल जाता है ना, तो काफ़ी स्टूडेंट कह रहे थे कि आप सर विटामिन होता है विटामिन नहीं होता, तो प्रोनाउंसिएशन है, जल्दी जल्दी में निकल जाता है, आप लोग समझदार हैं। विटामिन मुझे भी मालूम है कि विटामिन हिंदी तो पढ़ना इतना तो आता ही है हमें, विटामिन, ठीक है, विटामिन तो आता ही है, तो आप लोग समझदार हैं। और फिलहाल आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
आ, ये लिखा है कि निर्माण के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है, तो अस्थियां एवं दांतों के निर्माण के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे, ठीक है। आयरन की कमी से होता है, क्या होता है आयरन की कमी से? तो आयरन की कमी से जो होता है वो होता है एनीमिया होता है, याद रखेंगे एनीमिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूखा रोग किस विटामिन की कमी से हो जाता है? तो सूखा रोग जो है वो आपको बताना है किस विटामिन की कमी से होता है, वो होता है विटामिन डी की कमी से। ऊर्जा का मुख्य स्रोत आप लोगों को मालूम है क्या है, कार्बोज है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए फर्स्ट यूनिट यहाँ पर खत्म हुई, अब सेकेंड यूनिट की ओर हम बढ़ते हैं, ठीक है। चार यूनिट में आप लोगों के जो पेपर है पूरा का पूरा डिवाइड है, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट में ये था, अब सेकेंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, ठीक है। चार यूनिट होते हैं food nutrition and hygiene में। तो फर्स्ट यूनिट मैंने कंप्लीट किया, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड यूनिट की ओर। तो चलिए इसमें जानते हैं कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट की रासायनिक संरचना में सम्मिलित होता है, क्या सम्मिलित होता है? सारी चीज़ें सम्मिलित होती है, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इसलिए उपरोक्त में से सभी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और अगले क्वेश्चन क्या और आएंगे जो इंपॉर्टेंट है कि वसा के उपयोग के लिए बहुत ज़रूरी क्या है, कार्बोज है, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट ये भी है कि एक जटिल कार्बोज है, ठीक है, सेल्यूलोज, ओके। और अगला भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख जो कार्य होता है वो होता है शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना, याद रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। कार्बोहाइड्रेट के कुल कितने प्रकार होते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो होते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित होता है, जितने भी स्तनधारी ठीक है, ए, होते हैं, ठीक है, उनमें दूध में जो होता है उसमें क्या पाया जाता है, ठीक है, उनके दूध में क्या उपस्थित रहता है आपको बताना है, ठीक है। इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लैक्टोज पाया जाता है, ठीक है। क्या पाया जाता है? लैक्टोज, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेड़ पौधों के हरे पत्तों में एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? जो पेड़ हरे पौधे होते हैं, ठीक है, पेड़ों जो पौधों होते हैं, ठीक है, पेड़ पौधों जो हरे होते हैं उनके पत्तियों में क्या पाया जाता है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी ये, क्लोरोफिल पाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आ, अगला क्वेश्चन है कि पैक्टिन, ठीक है, पैक पैक्टन पाया जाता है, ठीक है, पैक्टन पाया जाता है किसमें? पके हुए फलों में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का प्रमुख साधन क्या है? दूध। दूध में सबसे ज़्यादा होता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट है उसकी हम बात करते हैं, कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है, हाई ट्रेड की कमी से जो होता है वो कमजोरी आती है, याद रखेंगे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डायबिटीज रोग होता है, ठीक है, डायबिटीज आप लोगों को मालूम है कि डायबिटीज जो है वो नॉर्मल सभी इंसानों को आजकल पाया जा रहा है, मतलब कि सौ परसेंट में करीब करीब सत्तर परसेंट या फिर साठ परसेंट तो पाया ही पाया जाता है डायबिटीज। सभी को प्रॉब्लम हो रही है, आप सभी को मालूम है कि खान पान जो है वो सही, बहुत सही नहीं, इसलिए इस प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इंसुलिन की कमी से, इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाता है, डायबिटीज रोग होता है जो। अगला क्वेश्चन है कि ध्यान से सुनिएगा कि ग्लूकोज, क्या लिखा है कि ग्लूकोज का ठीक से चयापचयन ना होने से कौन सा रोग हो जाता है? तो मधुमेह रोग हो जाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि दालों में कितने प्रतिशत स्टार्च पाया जाता है? तो चालीस परसेंट जो है वो स्टार्च पाया जाता है दालों में, याद रखेंगे। सभी प्रकार की शर्करा का सरलतम रूप जो है वो है ग्लूकोज, याद रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि दस मनुष्य दस कैलोरी ऊर्जा प्राप्त करता है ढाई ग्राम कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ट्रेट से, ठीक है, ट्रेट से। और अगला क्वेश्चन है कि सुक्रोज पर्याप्त मात्रा में कहाँ पाया जाता है? वो पाया जाता है गन्ना में, याद रखेंगे। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कार्बोहाइड्रेट के अधिक सेवन करने से कौन सी बीमारी हो जाती है? मधुमेह हो जाता है, याद रखेंगे, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए प्रोटीन में मुख्य भाग किसका होता है? नाइट्रोजन का होता है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। अगला क्वेश्चन ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि 10 ग्राम पालक में कित में प्रोटीन की मात्रा कितनी पाई जाती है? 10 ग्राम पालक में, तो 10 ग्राम पालक में जो होती है वो 1.0 ग्राम प्रोटीन पाई जाती है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला क्वेश्चन मैंने आपको अगले दिन बताया ही था कि प्रोटीन नाम किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तावित किया गया था, तो मुल्डर द्वारा प्रस्तावित किया गया था, आपको मालूम ही है। अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन में लगभग कितने प्रकार के आवश्यक अम, ठीक है, अमीनो अम्ल पाए जाते हैं? दस, ठीक है। प्रोटीन के कार्य आप सभी को मालूम है कि शरीर का निर्माण करना, शरीर में टूटे फूटे ये सब चीज़ का सिस्टम करना, ठीक है, का मतलब कि सही करना। और चलिए इंपॉर्टेंट की ओर आते हैं, सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं लगभग, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आप लोगों के समस्त कि पके हुए मीठे फल शहद, शकरकंद, गन्ना, शलजम आदि कौन सी शर्करा के साधन है? तो ये सब सभी हैं वो ग्लूकोज के साधन है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। ओके, और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुक्रोज की प्राप्ति का साधन है। उपयुक्त में से सभी चुकंदर भी है, गन्ना भी, पके हुए फल, सूखे हुए मेवे, ये सभी, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों की समझ आ गया है कि पेड़ पौधों के हरे पत्तों के एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, वो आप सभी को मालूम बताया ही, क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आएंगे जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें सब रिपीटेड क्वेश्चन है, वो आपको मैंने बता, मैं बता ही चुका हूँ, ठीक है। कुछ क्वेश्चन रिपीटेड हैं इसमें, तो आप लोग इनको इग्नोर करिएगा। वसा की मात्रा सबसे अधिक सोयाबीन, मक्खन, पनीर में पाई जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। वसा की मात्रा जो है वो सबसे अधिक सोयाबीन एवं मक्खन में, पनीर में पाई जाती है। एक ग्राम वसा में कैलोरी ऊर्जा मिलती है, कितनी मिलती है? नाइन, ठीक है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। एक वयस्क को वसा की आवश्यकता होती है बीस ग्राम की, ये भी इंपॉर्टेंट, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि शैशवावस्था में, कब? शैशवावस्था में वसा की आवश्यकता होती है पच्चीस ग्राम की। अगला प्रश्न है कि वसा की कमी से, कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो फाइनोडर्मा होता है, ठीक है, फाइनोडर्मा रोग होता है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। अगला है कि निम्न में से संतृप्त वसीय अम्ल कौन सा है? उपयुक्त में से सभी, ये सभी हैं, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा प्राप्त होती है, ठीक है, तो पचास प्रतिशत वसा प्राप्त होती है मूंगफली में, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही दो सौ छियालीस क्वेश्चनों के बारे में आपको बताए हैं। लगभग इनमें जो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है, इनमें जो अभी तक मैंने आपको बता चुका उसमें मैंने बताया कि ये महत्वपूर्ण, इनको पढ़ के जाइएगा, ठीक है। और वीडियो लंबी ना हो इसलिए वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप ये पीडीएफ डाउनलोड करना चाह रहे हैं, आपको पीडीएफ चाहिए ना ये, तो आप लोग हमें कमेंट करिए कि सर हमें पीडीएफ दीजिए। आप इतना लिख दीजिएगा food nutrition की पीडीएफ, इतना लिख दीजिएगा food nutrition की पीडीएफ, बस हम आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। और आप हमारे Telegram और whatsapp से भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहीं पर आपको मिलेगा ये, ठीक है। और वेबसाइट पर हम इसको डाल देंगे, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड करिएगा। लेकिन क्या कैसे प्रोसेस है ये आप लोग कमेंट में बताइए, और हमारे whatsapp और Telegram से वो वेबसाइट पे जाके वहाँ से डाउनलोड करिए पूरे के पूरे कितने क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें आप लोग देखेंगे ना तो बोलेंगे यार झूठ नहीं बोल रहे हैं, रियल है, कोई फेक नहीं है। यहाँ पर आप लोग खुद ही देख लीजिए, हम जा ही रहे हैं अभी, ठीक, कितने क्वेश्चन हैं, चार सौ पाँच सौ, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, सारे food nutrition and hygiene के हैं, चारों यूनिट इसमें हैं, एक भी क्वेश्चन अलग से नहीं है, ये आपके ही सिलेबस से है लगभग लगभग, ठीक है। तो अगर आप ये सारे क्वेश्चनों का उत्तर अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे, मतलब कि लगभग लगभग कुछ आठ सौ तो हज़ार पढ़ नहीं पाएंगे, लेकिन मेन मेन जो मैं आपको बताया हूँ इनको पढ़ लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाए आपकी परीक्षा में। तो I hope आपको पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी, ठीक है। और जल्द ही हम अन्य क्वेश्चन जो बाकी के जो क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन अन्य वीडियो में जिन छात्रों की परीक्षा लगी हुई वो ये पीडीएफ मतलब कि पूरा देख के अच्छे से क्वेश्चन आंसर है ही पढ़ के जाइए पेपर देने। ऑल द बेस्ट, ठीक है, गॉड ब्लेस यू। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।